हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त चंद्रशेखर शून्य to infinity चैनल में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलेगी दोस्तों नए वीडियो की। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर भी करें। दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखें, जिससे आगे आने वाले जो भी एग्ज़ाम है R S, U P S C, N T P C, group D, M T S, S S C और ज़्यादातर इम्पोर्टेंट है दोस्तों वीडियो और patwar में ज़्यादातर सल्तनत और प्रशासनों के बारे में पूछते हैं। तो प्रशासन के बारे में आज हम संपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों दिल्ली सल्तनत की। ओनली हम इसमें प्रशासन के बारे में ही बात करेंगे और अन्यथा किसी फालतू चीज़ के बारे में बात नहीं करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक दिल्ली सल्तनत। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों दिल्ली सल्तनत से। इंपॉर्टेंट है, सारे UPSC में पूछे गए क्वेश्चन से रिलेटेड है और बाद में हम इनको ख़त्म होने के बाद हम आपको क्वेश्चन भी देंगे, तो उनको सोल्व करने के लिए आपको इम्पोर्टेंट मिलेगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत की बात करते हैं दोस्तों। तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले जो प्रशासन की जो मतलब आधार पद्धति थी उसको क्या कहते थे दोस्तों, वो कौन सी भाषा में थी? तो दिल्ली सल्तनत का जो प्रशासन था दोस्तों वो अरबी फारसी पद्धति पर था। कि कौन सी? अरबी फारसी पद्धति पर था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अधिकतर कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, प्रशासन के केंद्र बिंदु कौन होता था दोस्तों? राजा, या फिर उसे <clears throat> सुल्तान भी कहते थे दोस्तों। याद रखिएगा क्या होता था, राजा या सुल्तान। तो दिल्ली सल्तनत में सुल्तान होता था दोस्तों। सुल्तान खुदा के नाम पर शासन करता था, जबकि वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी? सुन्नी भातृत्व, यानी भासना भी बोलते थे अथवा इसको मिल्लत भी कहते थे। इसमें निहित होती थी दोस्तों। तो देखिए पहले बात सुन लीजिएगा आप ध्यान से कि पैगंबर के बाद जो खलीफा का जो सर्वोच्च पद था वो धार्मिक व्यक्ति रह गया था। कौन सा? पैगंबर के बाद खलीफा ही सर्वोच्च धार्मिक व्यक्ति रह गया था दोस्तों। पहले खलीफा की सत्ता का केंद्र बिंदु इंपॉर्टेंट है, बगदाद था। कहाँ था? पहले के खलीफा की सत्ता का प्रमुख केंद्र बिंदु बगदाद था, फिर बाद में ये ट्रांसफर होकर मिस्र में स्थानांतरित हो गया दोस्तों। फिर सबसे इंपॉर्टेंट कि मुबारक खिलजी ने स्वयं को खलीफा पद खलीफा कहा। किसने कहा? इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि वह कौन सा शासक था जिसने खलीफा स्वयं को खलीफा बताया, तो वो था दोस्तों मुबारक खिलजी। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से भी। नेक्स्ट है दोस्तों चौदहवीं शताब्दी की बात करते हैं तो जो तैमूर लंग था, जो शासन तैमूर लंग था, उसने खलीफा के पद को समाप्त कर दिया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि खलीफा के पद को समाप्त किसने किया था, तो वो है दोस्तों चौदहवीं शताब्दी में किया था तैमूर लंग ने। ठीक है, सुल्तान के जो प्रशासनिक कार्यों में जो सहायता के लिए दो प्रमुख अधिकारी हुआ करते थे दोस्तों। सुल्तान के जो कार्य करते थे, जो प्रमुख दोस्त होते थे उसके, एक तो था वजीर और एक अमीर। ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है।
वजीर की बात करते हैं दोस्तों, तो वजीर दिल्ली सल्तनत के समय वजारत का स्वर्णकाल तुगलक के समय माना जाता है। किसके समय माना जाता है वजारत का स्वर्णकाल? तुगलक के समय। विशेष फिरोज शाह तुगलक के समय माना जाता है। वजीर का नाम तथा वजारत का निम्न काल बलबन के समय था। यानी उच्च काल तो किसके समय था? तुगलक के काल में या फिरोज शाह तुगलक के काल में सबसे ज़्यादा, और सबसे कम था दोस्तों बलबन के काल में। ठीक है, अमीर की बात करते हैं तो दोस्तों अमीर का स्वर्ण काल लोधियों के समय था। किसका? अमीरों का काल लोधियों के समय था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। और निम्न काल किसमें था? बलबन के काल में। बलबन और अलाउद्दीन के काल में इनका निम्न काल था दोस्तों अमीरों का। मंत्रिपरिषद की बात करते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा गया है आरएएस और UPSC जो आई आईएएस का एग्जाम होता है उसमें भी। तो बताइए मंत्रिपरिषद को दोस्तों मजलिस ए खलवत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मजलिस ए खलवत। मंत्रिपरिषद को जो दिल्ली सल्तनत है उसमें क्या कहा जाता है? मजलिस ए खलवत। जहाँ इसकी बैठक होती थी उस स्थान को मजलिस ए खास कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मजलिस ए खास। इंपॉर्टेंट है, याद रखना दोस्तों। बार ए आजम क्या होता था दोस्तों? बार ए आजम दोस्तों सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था। जहाँ सुल्तान जो राजकीय कार्य होता है उसका अधिकांश कार्य कहाँ करता था? बार ए आजम में करता था। बार ए खास क्या चीज़ है दोस्तों? तो बार ए खास सुल्तान सहयोगियों को बुलाकर मंत्रणा करता था, उस स्थान को बार ए खास कहा जाता था। ये भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। मंत्रिपरिषद की बात करता हूँ, मंत्रिपरिषद को क्या कहते हैं? मजलिस ए खलवत। ठीक है, इसके चार विभाग थे महत्वपूर्ण, वो कौन कौन से थे? इंपॉर्टेंट है ये भी कि मंत्रिपरिषद में कितने विभाग थे दोस्तों, तो वो है चार विभाग। ठीक है, पहला था दोस्तों, पहला कौन सा था? दीवान विजारत, दूसरा दीवान अर्ज, और तीसरा दीवान ए रसालत, और तीस चौथा था दोस्तों दीवान ए इंसा। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट विभाग था दोस्तों दीवान ए विजारत, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया कि सबसे दिल्ली सल्तनत में जो सबसे महत्वपूर्ण विभाग था वह कौन सा था, तो दोस्तों दीवान ए विजारत। यह सबसे महत्वपूर्ण विभाग था। यह आर्थिक मंत्रालय की तरह होता था, जो आर्थिक मंत्रालय अभी होता है उसकी तरह था ये दोस्तों। दीवान ए अर्ज की बात करूं तो ये सैन्य विभाग था दोस्तों, इसकी स्थापना बलबन ने की थी। ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि दीवान ए अर्ज जो सैन्य विभाग था उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, तो वो है बलबन के द्वारा। दीवान ए रसालत की बात करते हैं दोस्तों, तो दीवान ए रसालत एक विदेशी विभाग था। कौन सा था? एक विदेशी विभाग था। दीवान ए इंसा की बात करते हैं तो दोस्तों ये पत्राचार का विभाग था, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार मिलान कीजिए, इसमें पूछे गए हैं UPSC के अंदर। अब बात करते हैं दीवान ए वजारत। दीवान ए वजारत की बात करते हैं तो इसका प्रमुख वजीर कौन होता था दोस्तों? प्रधानमंत्री। बहुत इंपॉर्टेंट है कि दीवान ए वजारत जो सबसे महत्वपूर्ण विभाग था दोस्तों, उसका प्रमुख कौन होता था, तो वो होता था दोस्तों प्रधानमंत्री। ठीक है, ये सबसे महत्वपूर्ण विभाग था। दीवान ए इसराफ क्या था? दीवान ए इसराफ ये लेखा परीक्षक विभाग था। कौन सा विभाग था? लेखा परीक्षक विभाग था दोस्तों।
फिर है दूसरा नंबर, दूसरे नंबर की बात करते हैं तो फिर है इसी के अंदर दीवान ए इमारत, दीवान ए अमीर कोही, दीवान ए अमीर कोही, दीवान ए वकूफ़, दीवान ए मुस्तकराज। ठीक है, दीवान ए इमारत को क्या कहते हैं? जो लोक निर्माण का कार्य करते थे दोस्तों, वो उस संस्था को बोलते थे। इसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी, इंपॉर्टेंट है ये भी याद रखना कि दीवान इमारत की स्थापना किसने की थी, तो फिरोज शाह तुगलक ने की थी दोस्तों, इंपॉर्टेंट। दीवान अमीर कोही ये किसने की थी, तो ये कृषि विभाग था दोस्तों, स्थापना इसकी मोहम्मद तुगलक ने की थी, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दीवान वकूफ़ इसको बोलते हैं व्यय के जो कागजात होते हैं उसकी देखभाल करता था ये। दीवान मुस्तकराज को क्या बोलते हैं? अधिकारियों का नाम जो बकाया राशि को वसूल करने का वाला विभाग था, जो जो भी जिसकी भी बकाया राशि रह जाती थी उसको वसूलने का काम करते थे दोस्तों दीवान मुस्तकराज। ठीक है, और स्थापना किसने की थी दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी ने, याद रखिएगा ये भी अलाउद्दीन खिलजी ने की थी इसकी स्थापना। वजीर के सहयोगियों को क्या क्या कहते हैं दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो नायब ए वजीर <clears throat> एक तो इम्पोर्टेंट ये है, एक है मजुमादार, एक है खनीज, एक है वकील ए सल्तनत, एक है सर्द उर्स सुदूर, छठा है काजी उल कजात और सातवां है वरीद ए मुला मुमालिक। ठीक है, इनके बारे में बात करते हैं तो दोस्तों नायब वजीर क्या होता था? जो वजीर है उसका सहायक होता था ये नायब वजीर। मजुआदार क्या होता है? जो आय व्यय का लेखा जोखा रखते थे उनको कहते थे। खनिज किसे कहते हैं? जो खजांची होते थे दोस्तों, पहले वो करते थे खनिज, खनिज वो होते थे दोस्तों, ये सहयोगी थे वजीर के। वकील ए सल्तनत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वकील ए सल्तनत की बात करूं मैं आपको आपसे तो देखिए इसकी बात है कि कार्य का शासन व्यवस्था एवं सैनिक व्यवस्था की देखभाल करता था और इसने ही वजीर का स्थान लिया था दोस्तों। किसने लिया था वजीर का स्थान? वकील ए सल्तनत ने। सर्द उस सुदूर की बात करता हूँ, इंपॉर्टेंट है कि ये धार्मिक और दान से संबंधित था दोस्तों। सदर उस सुदूर कई बार एग्जाम में ये पूछा गया भी है। काजी उल कजात ये न्याय विभाग से संबंधित है। वरीद ए मुमालिक ये गुप्तचर विभाग होता है। ठीक है, कौन सा विभाग होता है दोस्तों? गुप्तचर विभाग होता है। और आपको मैं याद दिला दूं दोस्तों, मैंने आपको एक और क्वेश्चन पूछा था जिसको मैंने आपको पढ़ाया भी था, उसमें किसकी बात कर रहा हूँ मैं आपको? मौर्य प्रशासन की बात कर रहा हूँ दोस्तों कि मौर्य प्रशासन इंपॉर्टेंट था उसमें। तो मौर्य प्रशासन में एक अधिकारी हुआ करता था जिसे क्या बोलते थे, जो भूमि की पैमाइश का कार्य करता था वो राजकु कहलाता था। याद रखिए यह बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक क्वेश्चन था इसमें तो आपको गुप्तचर विभाग के बारे में बताया कि गुप्तचर विभाग को क्या कहते थे इसमें, तो इसमें तो वरीद ए मुमालिक कहा जाता था गुप्तचर विभाग को। और उसमें जो गुप्तचर विभाग था मौर्य काल में उसे क्या कहते थे दोस्तों? गुड पुरुष। क्या कहा जाता था? गुड पुरुष। याद रखना, गुप्तचर विभाग गुड पुरुष कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गुड पुरुष कहा जाता था, याद रखिएगा।
इंपॉर्टेंट है मौर्य काल में, गुड पुरुष कहा जाता था गुप्तचरों की जो संस्था होती थी उसको, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों, एग्जाम में आया हुआ है और आने के चांस भी है कि बार्बर को क्या कहते थे। जो बार्बर होता था दोस्तों, तो इसमें जो दिल्ली सल्तनत उसमें क्या कहते दरबार की शान और शौकत एवं रस्मों की देखभाल करता था। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना। प्रांतीय शासन की बात करते हैं मौर्य काल में भी, सॉरी दिल्ली सल्तनत में, तो प्रांतीय शासन एक तो जो केंद्र प्रांत इक्ता भी बोलते थे, दूसरा है जिला या सीख बोलते थे, जिले को परगना भी बोलते थे, जिला को एक जिले को सिंक बोलते थे और जिलों को क्या बोलते थे, परगने। तो बात करूं सबसे पहले केंद्र प्रांत इक्ता कहते थे उसे, ठीक है, केंद्र प्रांत को क्या कहते थे, इक्ता, याद रखिएगा। तो प्रांतों को इक्ता या अक्ता कहा जाता था, याद रखना। दिल्ली सल्तनत में सबसे अधिक इक्ता मोहम्मद तुगलक के समय हुआ करते थे। किसके समय हुआ करते थे? मोहम्मद तुगलक के समय हुआ करते थे। जिला सिख की बात करता हूँ तो ये प्रमुख सिकदार हुआ करते थे दोस्तों, यह सिकदार कहा था, ठीक है। जिला परगने की बात करें तो तहसीलों में विभाजित थे। प्रमुख अधिकारी आमीन अथवा नजीम प्रमुख अधिकारी थे। कौन कौन से थे? आमीन और नजीम, ठीक है। ग्राम प्रशासन की बात करूं दोस्तों तो ग्राम प्रशासन में जो मुखिया को मुकदमा कहा जाता था, क्या कहा जाता था? मुखिया को मुकद्दम कहा जाता था, याद रखना इंपॉर्टेंट है। मुखिया को क्या कहा जाता था? गांव के मुखिया को मुकद्दम। ग्राम के जमींदार को खूत कहा जाता था। दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखना दोस्तों, भूलना मत, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मौर्य काल की बात करूं दोस्तों तो मौर्य काल में मुखिया को क्या कहा जाता थे? ग्रामणी कहते थे। और इसमें इसके मुखिया को क्या कहते थे? मुकद्दम। दोनों को बता रहा हूं मैं दोस्तों, रिपीट हो जाएगा आपका, इंपॉर्टेंट है इसलिए। फिर है नेक्स्ट, जिसके अंडरलाइन हो रही है दोस्तों वो बेहद इंपॉर्टेंट है। तो पहली बार जो सैन्य विभाग था, सैन्य विभाग की स्थापना किसने की थी? तो याद रखना बलबन के समय हुई। इसका नाम दीवान अर्ज था। क्या था? पहली बार जो सैन्य विभाग की स्थापना किसके समय हुई? बलबन के काल में, और इसका नाम क्या था? दीवान अर्ज था, ठीक है। पहली बार स्थायी सेना, खड़ी सेना अलाउद्दीन के समय गठित की गई। कई बार पूछा गया है, ये तो आपको भी पता होगा। और इसने सैन्य सैनिकों और घोड़ों को दागने की प्रथा शुरू की, ठीक है। तुले अह एवं यजकी क्या होता था? ये गुप्तचर थे। इसके तुले अह यजकी ये दोनों गुप्तचर थे। पहला गुप्तचर बता ही दिया हूँ आपको। अब बात करते हैं दिल्ली कालीन प्रमुख कर। इंपॉर्टेंट करों के बारे में कई बार पूछे गए हैं, इसकी हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो इसकी आए हुए हैं सारे क्वेश्चन। जजिया कर के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए, गैर मुस्लिमों को ब्राह्मण स्त्रियों गैर मुस्लिम होते थे उनके ब्राह्मण, स्त्री, वृद्ध, अपंग, बच्चे, दास और सन्यासी, इन पे ये कर नहीं लगता था। ठीक है दोस्तों, इन पे यह कर नहीं लगता था, जजिया कर इन व्यक्तियों पर नहीं लगता था। ठीक है, और बाकी सब पे ये कर लगता था। तो बात बताऊं आपको कि जो फिरोज शाह तुगलक है, फिरोज शाह तुगलक की बात करूं तो पहली बार ब्राह्मणों पर भी जजिया कर किसने लगाया? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, आपको भी कई बार मिला होगा ये टेस्टों में, एग्जाम में। तो याद रखना फिरोज शाह तुगलक ने पहली बार ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया। तो सर्वप्रथम ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला प्रथम शासक कौन था? तो फिरोज शाह तुगलक था दोस्तों। फिर बात करते हैं मध्यकाल में जो कश्मीर के जो बड़शाह के नाम से प्रसिद्ध थे जैनुअल अबाबुद्दीन। ठीक है, तो इन्होंने कई ऐसे पूछा जाता है कि मध्यकाल में, मध्यकाल में किसने जजिया कर को हटाया। मध्यकाल की बात करता हूँ, इसमें कई क्वेश्चन है। मध्यकाल में तो दोस्तों जो कश्मीर के बड़शाह शासक नाम से प्रसिद्ध थे जो जैनुअल अबाबुद्दीन, इन्होंने जजिया कर को हटा दिया था, समाप्त कर दिया था। ठीक है, फिर नेक्स्ट बात करता हूँ बहमनी के शासक कौन थे जिन्होंने जजिया कर हटाया। बहमनी के शासक वो थे दोस्तों अलाउद्दीन हसन अहमद शाह। क्या थे? अलाउद्दीन हसन अहमद शाह। कभी भी बहमनी समाज के बारे में पूछे कि बहमनी समाज में वह कौन सा शासक था जिसने जजिया कर को समाप्त किया, तो वो है दोस्तों अलाउद्दीन हसन अहमद शाह। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर का बात करूं मैं मुगल काल में, इसको जो मुगल काल था, मुगल काल के बारे में पढ़ाऊंगा आपको प्रशासन। तो मुगल काल में जो जजिया कर था वो किसने हटाया था दोस्तों? तो अकबर ने हटाया था। ये भी कई बार पूछा गया है कि अकबर, लेकिन औरंगजेब ने इसे लागू कर दिया था, फिर से औरंगजेब ने इसे लागू कर दिया था। इसका विरोध किसने किया था दोस्तों? जो राजस्थान के शासक थे राज सिंह ने इसका बहुत विरोध किया था दोस्तों। उत्तरकालीन मुगल शासकों में सर्वप्रथम जहांदार शाह ने हटाया। उत्तरकालीन बात करें, मध्यकाल की बात करता हूँ तो बहमन शाह हो गए, वो जैनुअल अबाबुद्दीन हो गया। ठीक है, बहमनी समाज जी की बात करता हूँ तो अलाउद्दीन हसन बहमन शाह हो गए। मुगल काल में अकबर ने हटाया। और उत्तरकालीन मुगल शासकों में सर्वप्रथम किसने हटाया? जहांदार शाह ने। ये पूरे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट जजिया कर के बाद में बात करता हूँ जकात कर और सारे जो भी इम्पोर्टेंट कर हैं इसमें दिल्ली सल्तनत में वो सारे बात करेंगे। जकात के बारे में बात करूं तो ये एक धार्मिक कर था। कौन सा धार्मिक कर? एक तो जकात कर था और एक सदका था, ये दोनों धार्मिक कर थे, याद रखना। इसकी मात्रा एक बटा चालीस थी दोस्तों, ढाई प्रतिशत होती थी अथवा ढाई प्रतिशत, अथवा भी बोल सकते हैं एक बटा चालीस या अथवा ढाई प्रतिशत भी आ जाए। इस पर काजी का अधिकार था। किसका अधिकार था? काजी का अधिकार था। ये केवल धनी मुसलमानों से लिया जाता था। जकात कर किससे लिया जाता था? धनी मुसलमानों से। सदका की बात करूं, ये धार्मिक कर था दोस्तों। निसाब संपत्ति की न्यूनतम मात्रा जिसके ऊपर जकात लिया जाता था वो होती थी निसाब। खराज की बात करूं तो ये भू राजस्व था जिसकी मात्रा एक बटा तीन होती थी। उर्स की बात करूं दोस्तों, ये मुस्लिमों से लिया गया भू राजस्व था जिसकी मात्रा दस प्रतिशत थी। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों खम्स। क्या था? खम्स। खम्स की बात करते हैं दोस्तों, ये लूट का हिस्सा था। किसका हिस्सा था? लूट का। हाबे सर्ब ये सिंचाई करता दोस्तों, याद रखना, हाबे कर्ब कौन सा? सिंचाई करता। व्यापारिक कर जो ये मुस्लिम मुस्लिमों से तो दोस्तों ढाई प्रतिशत लिया जाता था और गैर मुस्लिमों से ये दोस्तों पाँच प्रतिशत वसूला जाता था। ये भी इम्पोर्टेंट है। धरी कर और चरी कर। चरी कर तो कई बार सुना होगा कि ये क्या है, चरी कर क्या है, तो ये दोस्तों कर है एक मकानों एवं चरागाहों पर लिया जाता है और ये लागू किसने किया था दोस्तों? अलाउद्दीन द्वारा ये लगाया गया था। ठीक है, जो इम्पोर्टेंट हो सकते हैं मैंने एग्जाम से उठाए हैं ये ज़्यादातर UPSC RPSC पेपरों में से, जो अपन को जो patwar,vdo इनमें सीधा ऐसा का ऐसा मिलेगा। भूमि के प्रकार बताऊं आपको सबसे इम्पोर्टेंट, तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों इक्ता भूमि, खालसा भूमि। तो खालसा भूमि की पहले बात कर लेते हैं। तो खालसा भूमि जो सीधे केंद्र के नियंत्रण में होती थी, यानी ये सरकारी भूमि हुआ करती थी। इक्ता भूमि की बात करूं तो ये भूमि का मालिक इक्तादार हुआ करता था। क्या हुआ था? इक्तादार, जिसे मुक्ता भी कहते थे। क्या कहते थे? मुक्ता, याद रखिएगा, इक्ता मुक्ता। ठीक है, उर्सी की बात करूं दोस्तों, उर्सी, उर्सी में आपको बताऊं कि ये भूमि के मालिक तुर्की मुसलमान थे। जो उर्सी भूमि होती थी उसके मालिक कौन थे? तुर्की मुसलमान। इनाम या वक्फ की भूमि क्या होती थी दोस्तों? ये कर मुक्त होती थी। क्या होती थी? कर मुक्त भूमि होती थी इनाम या वक्फ की भूमि। और इस पर दोस्तों वंशानुगत अधिकार था। ठीक है, वंशानुगत। लगान व्यवस्था की बात करूं मैं आपके, तो ये एक ऐसी प्रणाली हुआ करती थी दोस्तों जो राज्य और राज्य की ओर से प्रत्यक्ष रूप से जमीन की पैदावार में से हिस्सा ले लिया जाता था। किससे? जमीन के हिस्से से। जैसे खेत बटाई में, लक बटाई में, राशि बटाई में, मसाहत और मुक्ताई, ये सभी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि लगान व्यवस्था किन किन से लिया जाता था, तो ये याद रखना। ऐतिहासिक कृतियों के बारे में बात करता हूँ तो सबसे पहले आता है चचनामा इसमें, और अमीर खुसरो की कृतियाँ, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमीर खुसरो की कृतियाँ कई बार पूछा गए हैं कि ये कृति किसकी है या फिर इनमें से अमीर खुसरो की कौन सी कृति नहीं है। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा, ये क्वेश्चनों में भी है। तो चचनामा की बात करते हैं तो दोस्तों इसकी जो पुस्तक लिखी थी चचनामा, वो अली अहमद द्वारा अरबी में लिखित पुस्तक है जो सिंध पर हुए आक्रमणों के बारे में उल्लेख करती है। याद रखना, सिंध पर आक्रमण हुए थे उसका उल्लेख करती है और ये अरबी भाषा में लिखी हुई है और दूसरा अली अहमद द्वारा लिखी गई है। ठीक है, अमीर खुसरो के बारे में ये सारी पुस्तकें इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो ऊपर वाली है वो है। तो देखो पहली बात करें तो पहली बात में खजाइन उल फतूह, पहली बुक है खजाइन उल फतूह, जो अलाउद्दीन के काल की प्रथम पंद्रह वर्ष की घटनाओं का वर्णन करती है दोस्तों। खजाइन उल फतूह पुस्तक में ये अमीर खुसरो की करती है, ठीक है। अब बात करता हूँ सेकंड, तारीख फिरोज शाही, ये भी किसकी करती है? अमीर खुसरो की। तुगलकनामा की बात करता हूँ तो ये भी दोस्तों किसकी करती है? ये भी अमीर खुसरो की करती है। गयासुद्दीन तुगलक की विजयों को आदि का वर्णन करती है दोस्तों, ठीक है, याद रखना बेहद इंपॉर्टेंट है। तारिक मुबारक शाही, ये भी अमीर खुसरो की करती है। गुरु लिखी, ये भी अमीर खुसरो की। नूर सिपहेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी इसी की करती है। किताब रहला इसी की है। फतुहात फिरोज शाही, ये भी इसी की है। और फिर नेक्स्ट है दोस्तों फतू उल सलातीन, मुफ्ता उल फतू, किरान और सारदोन और इश्किया आशिका, ठीक है। ये बात करूं इश्किया आशिका इंपॉर्टेंट है, खिज्र खां व देवल रानी की कहानी है इसके अंदर दोस्तों, याद रखना ये भी। फिर नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फिरोज शाह तुगलक जो दान व दक्षिणा के बारे में काफ़ी ध्यान रखता था दोस्तों, ये दान दक्षिणा में बहुत विश्वास करता था और इसके लिए एक विभाग की स्थापना भी इन्होंने करी थी फिरोज शाह तुगलक ने, तो वो था दोस्तों दीवान ए खैरात, ये दान विभाग था। तो कभी भी पूछ ले आपको कि खैरात या दीवान ए खैरात जो विभाग बनाया गया वो किससे संबंधित था, तो वह था दोस्तों दान व दक्षिणा से संबंधित, ठीक है। इसका निर्माण किसने करवाया था, तो फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब एग्जाम में आए इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में जान लेते हैं। तो पहला ही क्वेश्चन है कि अमीर खुसरो की पुस्तक नहीं है, इनमें से तीन तो आपके पास अमीर खुसरो की पुस्तकें हैं और एक नहीं है, ये याद रखना दोस्तों। तो आपको बता दूं मैं, इसमें पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा तुगलकनामा हो गया, दूसरा हो गया तारिक तारिक मुबारक शाही, फिर नेक्स्ट हो जाएगा दोस्तों खजाइन उल फतूह और तीस चौथा है हुमायूं नामा। तो आप सभी को पता है ये सभी तो हुमायूं नामा आया नहीं है, तो हुमायूं नामा इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हुमायूं नामा लिखा नहीं गया इनके द्वारा। तुगलकनामे की बात करता हूँ दोस्तों कि तुगलकनामा क्या था, तो तुगलकनामा आपको मैंने पहले भी बताया है कि तुगलकनामा क्या था, एक पुस्तक थी अमीर खुसरो की और उसमें किसका बारे में जानकारी मिलती थी, जो गयासुद्दीन तुगलक है उनकी विजयों का वर्णन किया गया था तुगलकनामा के अंदर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बता दिया हूँ। पहले खलीफा की सत्ता का केंद्र बिंदु कहाँ था, ये बताना है आपको। मैंने आपको बताया कि खलीफा की जो सत्ता का पहला केंद्र बिंदु था वो दोस्तों कौन सा था, बगदाद हुआ करता था। फिर ये स्थानांतरित होकर कहाँ चला गया, मिस्र में चला गया था दोस्तों, याद रखना दोनों इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस शासक ने स्वयं को खलीफा कहा, ये भी मैंने इंपॉर्टेंट बताया था आपको कि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम की दृष्टि से। तो आपको बताना होगा कि इसमें कौन सा ऐसा शासक था जिसने खलीफा स्वयं को ही खलीफा कहा।
तो मुबारक खिलजी होगा, तैमूर लंग होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश। तो आपको बता दूं कि दोस्तों इसका राइट आंसर मैंने आपको बताया था मुबारक खिलजी। और तैमूर लंग की बात करूं तो दोस्तों तैमूर लंग कौन सा शासक था? ये चौदहवीं शताब्दी में जो खलीफा के पद को समाप्त ही कर दिया था इसने तो, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट होगा दोस्तों किस शासक ने खलीफा पद को समाप्त किया? अभी अभी मैंने जस्ट बताया है कि तैमूर लंग इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। फिर है किसके शासनकाल में अमीरों का स्वर्णकाल कहा जाता था? मैंने इसको खूब रटाया भी था अभी कि कौन सा शासक था जिसने अमीरों का स्वर्णकाल माना जाता था। तो दोस्तों राइट आंसर होगा लोधियों के शासनकाल में इनका स्वर्णकाल माना जाता था अमीरों का, ठीक है। फिर है दिल्ली सल्तनत में मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? इसको भी मैंने अभी बहुत बार बताया कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको जैसे मजलिस खलवत कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? मजलिस खलवत कहा जाता है, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है। ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, ये थोड़ा आप ध्यान रखना कि खास नहीं खलवत होगा, ये क्या होगा? खलवत, ठीक है, याद रखना खलवत होगा इसका राइट आंसर। फिर है दोस्तों चलते हैं दिल्ली सल्तनत में सबसे महत्वपूर्ण विभाग कौन था? ये भी मैंने आपको बताया कि सबसे महत्वपूर्ण विभाग कौन था दिल्ली सल्तनत में, तो वो था दोस्तों दीवान ए विजारत, याद रखना, भूलना मत दोस्तों। पहली बार स्थायी सेना अथवा खड़ी सेना किसने गठित की? तो आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी ने यह काम किया था। सर्वप्रथम किस शासक ने पहली बार ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया? तो ये भी आप, आपको मैंने बताया कि फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था दोस्तों। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्यकाल में किस शासक ने जजिया कर हटाया था? आपके पास ऑप्शन ही ऑप्शन है, चार ऑप्शन है, तो आपको चार ऑप्शन में से बताना है कि मध्यकाल में किस शासक ने जजिया कर को हटाया था। मैंने आपको जजिया कर को बहुत डीपली पढ़ाया था कि इसको तो ज़रूर याद रखना, जजिया कर कई बार पूछे गए हैं क्वेश्चन है। तो वो दोस्तों मध्यकाल की बात करो तो मध्यकाल में जो कश्मीर के शासक थे जिसे बर्ड शाह के नाम से भी जानते थे, जैनुअल अबाबुद्दीन, तो कौन से थे? जैनुअल अबादीन ऊपर ही ऊपर थे, ये मध्यकाल में थे, ठीक है। फिर मैं आपको बता दूं अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, तो मैंने आपको ये बताया था कि जो बहमनी साम्राज्य था, कौन सा? जो बहमनी साम्राज्य था, बहनी बहमनी शासक अलाउद्दीन हसन बहमन शाह थे जिसने जजिया कर को समाप्त किया था, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अकबर की बात करूं दोस्तों तो अकबर में आपको मैंने बताया कि जो मुगल काल था उसमें अगर कोई जजिया कर हटाया था तो वो किसने हटाया था? अकबर ने। और लेकिन उसके बाद उसने क्या किया, वो तो हटा दिया, लेकिन औरंगजेब ने इसे पुनः लागू कर दिया था, ठीक है। फिर बताऊं जहांदर शाह, जहांदर शाह के बारे में बात करते हैं तो जो उत्तरकालीन जो मुगल शासक थे उन्होंने सर्वप्रथम जहांदर शाह से ने हटाया। अगर उत्तरकालीन पूछ ले कि उत्तरकालीन मुगल शासकों में सर्वप्रथम जजिया कर किसने हटाया, तो वो थे दोस्तों जहांदर शाह। मैंने ये क्वेश्चन रटवाया, रिपीटेड किया, क्योंकि ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत आएगा ही आएगा, किसी न किसी एग्जाम में बढ़ेगा। तो इस जजिया कर वाले जितने भी इंपॉर्टेंट थे मैंने आपको बता दिया है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक शेयर करना ना भूलें, और आपको मैं ऐसे ही वीडियो ला कर दूंगा दोस्तों जिसमें इस पूरे प्रशासन का क्लियर करवा दूंगा। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए हुए हैं वो सब मैं आपको यही क्लियर करवा दूंगा। तो दोस्तों इनको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये आपके पटवारी में टॉपिक है सल्तनत प्रशासन के बारे में। तो प्रशासन को गोल के पी जाइए, आपके क्वेश्चन इनसे बाहर नहीं जाएंगे। तो दोस्तों ये आपके RPSC, UPSC, SSC, CDS सब में काम में आएंगे दोस्तों, तो इनको ज़रूर देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि वीडियो कैसा लगा, और वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद।